नमबर त्री, कॉमन टेलर बर्ड नेस्ट नाम के आगे कॉमन लग जाने से इस पक्षी को कॉमन समझने की बूल बिल्कुल भी मत कीजेगा क्योंकि इनके घौसले बिल्कुल भी कॉमन नहीं होते हैं एशिया में सबसे ज्यादा तादाद में पाए जाने वाले पक्षी अपना ज्यादा सर समय पेड़ों पर ही गुजारते हैं इनके घौसले बनाने के तरीके के बारे में सुनकर आप हैरान रह जाएंगे दरसल ये पक्षी मजबूत और हरी पत्तियों को चुनकर उनके किनारों पर इतना बारीक छेद करते हैं कि ना तो पत्तों का शेप बिगड़ता है और ना ये वो भूरे होते हैं इसके बाद पौधों के फाइबर या फिर कीडों से मिलने वाले रेशम से ये उन पत्तों को आपस में चिपका कर बहुती बारीकिसे इसकी सिलाई करते हैं एक अनुमान के मताबिक कॉमन टेलर बर्ड अपने हरे घोंसले को बनाने में कम से कम सो से दो सो टाके लगाते हैं जो कि इसे तीज अवा के साथ साथ दूसरे पक्षियों के शिकार से भी काफियत तक बचा के रखता है इस खोंसले को बनाने में इन प्रक्षियों को कम से कम दो से तीन दिन का समय लग जाता है